हाय दोस्तों, मैं Captain Bhavesh स्वागत करता हूं आप सबके अपने चैनल The Struggler पर। आप सबकी भारी डिमांड पर मैं आज ये वीडियो बना रहा हूं। आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट किए कि AAFT के ऊपर एक वीडियो बनी है, उसकी फुल डिटेल वीडियो बनाई है कि उसमें एडमिशन कैसे लेते हैं, फीस क्या है, क्या प्रोसेस है। तो आज की आपको इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल दूंगा AAFT मतलब Asian Academy of Film and Television के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक बहुत ही खूबसूरत लाइन से कि small step in the right direction are better than big step in the wrong direction. मतलब कि अगर आप छोटे छोटे कदम लोगे सही दिशा में तो आप आगे बढ़ोगे, बहुत आगे जाओगे। अगर आप शॉर्टकट मारने की कोशिश करोगे, बहुत लंबे मतलब कोई भी शॉर्टकट मारोगे तो मतलब सक्सेसफुल होना बहुत मुश्किल है। बहुत मुश्किल क्या मतलब अगर सक्सेस भी हो जाओगे तो बहुत ज़्यादा दिन तक उसको आप सर्टेन नहीं कर पाओगे। ठीक, तो चलिए वीडियो को अब आगे बढ़ाते हैं। जिस टॉपिक पे ये वीडियो बना रहे थे AAFT के बारे में, सबसे पहले हम ये बात करें why you join AAFT। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं इस इंस्टीट्यूट को 30 साल हो गए हैं पढ़ाते, 400 से ज़्यादा इसके पास अवार्ड है, 17,000 से ज़्यादा इनके एलुमनाई हैं और ये वर्ल्ड में 10th rank पे आता है ये स्कूल। आप सोच नहीं सकते हो कि 120 प्लस फ्यूचर फिल्म इन्होंने प्रोड्यूस की हैं, 23,000 से ज़्यादा इन्होंने शॉर्ट फिल्म प्रोड्यूस की हैं। तो इस तरीके के इन लोग के पास काबिलियत है। तो आप ये सोच सकते हो कि आप सही दिशा में जा रहे हो। आपको जो सिखाया जाएगा वो बेस्ट सिखाया जाएगा यहाँ पे, वो आपके लाइफ में ज़रूर काम आएगा। चलिए थोड़ी और बातें करते हैं। जैसे कि मैंने इसका फुल फॉर्म बता ही दिया, AAFT का मतलब Asian Academy of Film and Television. ये बेसिकली नोएडा में लोकेटेड है। इसका जो ऑफिस है या कह सकते हो इंस्टीट्यूट है वो नोएडा में है। ओके, और इसका एक और ब्रांच है जो कि 17 अप्रैल 2018 में ओपन हुआ है रायपुर छत्तीसगढ़ में। उसका नाम है AAFT University of Media and Art. वहां पे भी आपको सेम चीज सिखाई जाएगी जो आपको नोएडा वाले कॉलेज में सिखाई जाएगी। जैसे अगर उस एरिया के कोई लोग हैं तो वो आप जाके छत्तीसगढ़ के एरिया में जाके ज्वाइन कर सकते हो, और जो इस साइड के बैच के लोग हैं वो आके इस साइड ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक, और ये कॉलेज कब से स्टार्ट हुआ? ये 1990 से स्टार्ट हुआ है, वो संदीप मेहरवार के द्वारा। और अभी इसके जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं वो हैं सोनम कपूर, अर्जुन कपूर और बोनी कपूर, अनिल कपूर और अक्षय मेहरवारा और संदीप मेहरवारा तो इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में से एक है ही। तो ये लोग हैं जो इस इंस्टीट्यूट को आगे लेके चल रहे हैं। और अब हम भी आगे बढ़ते हैं सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की ओर, जहां पे मैं आपको कुछ पिक्चर शो करूंगा इसी कॉलेज की। जब अगर कभी आप इस कॉलेज में एडमिशन ले रहे हो तो आपको कम से कम नॉस्टैल्जिया फील हो कि हाँ यार, मतलब मैंने वहां पे देखा था, सेम इसी तरीके से था। और आप सी आप स्क्रीन पे देख रहे होगे कि वो आपका कॉलेज के सीन चल रहे हैं, कॉलेज की आपको ऑडिटोरियम दिख रहे हैं, कॉलेज का मेन गेट दिख रहा है। तो आप लोग सोचो कि आप भी इसी कॉलेज में एडमिशन लोगे अगर आप एक्टिंग करना चाहते हो तो। बेस्ट कॉलेज में से एक है, आप सही दिशा में जाओगे। और ये आप ट्वेल्थ के बाद ही ज्वाइन कर सकते हो, इसमें कोई थिएटर कोई ऐसा कुछ नहीं मांगा जाएगा। वो मैं आपको आगे बता रहा हूं कि क्या क्या क्राइटेरिया है जिससे आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हो। चलिए आप पहले पिक्चर्स देख लो इसकी पहले।
तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं कि यहाँ पे कितने टाइप के कोर्स हैं जहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हो। सबसे पहले तो यहाँ चार तरीके के कोर्स हैं, यूजी डिग्री, पीजी डिग्री और डिप्लोमा यूजी एंड पीजी और सर्टिफिकेट कोर्स टाइप के। हाँ, और जो यूजी वाला है उसके अंदर कई पार्ट हैं। यूजी के अंदर जैसे आपको वहाँ पे आ, पहले बीएससी करेंगे, जैसे आप अदर कॉलेज में जाते हो एडमिशन ले, जैसे बीकॉम और बीए या इस टाइप के बीटेक करते हो, तो उसी तरीके से आप यहाँ पे पहले तीन साल अपने आप को अपना जो ग्रेजुएशन पूरा करना चाहते हो वो पूरा करोगे। उसके बाद उसी के साथ साथ आपको एक्टिंग भी सिखाई जाएगी। बीएससी जब आप यूजी कर रहे होगे, अंडर ग्रेजुएशन रहोगे, तो सबसे पहले आपको बीएससी भी पढ़ाएंगे साथ ही साथ, और उसके बाद वो आपको कम से कम तीन साल ट्रेन करेंगे एक्टिंग में। और एक्टिंग में जैसे डिप्लोमा इन एक्टिंग कराएंगे, डिप्लोमा इन डायरेक्शन कराएंगे, डिप्लोमा इन साउंड एडिटिंग कराएंगे, डिप्लोमा इन पोस्ट प्रोडक्शन कराएंगे। और लास्ट है बीए। बीए में आपको थिएटर और एक्टिंग दोनों सिखाया जाएगा। और अगर मैं आप लोग को लास्ट में फीस का एक स्ट्रक्चर अमाउंट बता दूंगा कि कितना लगेगा इस फीस का। और जब पीजी करने जाओगे या मतलब अंडर ग्रेजुएशन कर लिया, पोस्ट ग्रेजुएशन करोगे, तो वहां पे एमएससी सिखाया जाएगा। उसमें भी सेम है, diploma in acting, diploma in direction, diploma in sound, virtual communication, ये सब चीज सेम रहेगी। आपको स्क्रीन पे भी शो हो रही होगी। आपको ये पांच छह तरीके की चीज वहां पे सिखाई, एडिटिंग सिखाई जाएगी, डिप्लोमा दिया जाएगा एडिटिंग में। तो ये सारी चीज आप लोग को, और साथ ही साथ आपका अंडर ग्रेजुएशन भी हो जाएगा, पोस्ट ग्रेजुएशन भी हो जाएगा, तो आप एक तरीके से ग्रेजुएट भी हो जाओगे। अगर यहाँ से कभी एक्टिंग में भले कुछ ना कर पाओ तो कम से कम कोई आप जॉब करने के लायक रह सकते हो, इतना ये लोग आपको बना के रख देंगे ट्वेल्थ के बाद। ओके, उसके बाद रहता है diploma in UG and PG, जो कि एक साल का कोर्स है। इससे पहले जितने भी कोर्स थे वो तीन तीन साल के थे। UG diploma in UG and PG वो एक साल का रहेगा। उसमें भी आपको एक्टिंग सिखाई जाएगी, डायरेक्शन सिखाया जाएगा, साउंड सिखाया जाएगा, साउंड एडिटिंग सिखाई जाएगी, आपको विजुअल कम्युनिकेशन सिखाया जाएगा, आपको पोस्ट प्रोडक्शन का काम सिखाया जाएगा कैसे किया जाता है। तो ये सारी चीज आपको एक साल के अंदर सिखाई जाएगी। उसके बाद जो सर्टिफिकेट का कोर्स है वो तीन मंथ का होता है। तीन मंथ में भी सेम चीज ही आपको सिखाई जाएगी जो और पहले सिखाई गई थी। ओके, I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि सब कुछ सेम रहेगा, बस खाली टाइमिंग का चेंज है कि ईयर कितना चल रहा है। और स्क्रीन पे मैं आपको शो कर रहा हूं कि क्या क्या चीज कितने कितने दिन में सिखाई जा रही है। अब मैं बात करता हूं फीस की, सबसे इंपॉर्टेंट। देखो, जो आप यूजी और पीजी करोगे उसकी जो फीस रहेगी ऑलमोस्ट टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के आसपास रहेगी। ठीक, मैंने जब सर्च किया, मैंने बहुत जगह सर्च किया, वहां पे ऑलमोस्ट टू लाख इलेवन थाउजेंड दिखा रहा था समथिंग, और किसी किसी का वन लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड दिखा रहा था। बट मैं एक राउंड ऑफ कर ले रहा हूं कि आपका ढाई लाख मान लेता हूं लग जाएगा यूजी और पीजी करने में। अगर आप यूजी कर रहे हो तो ढाई लाख एक साल का, पीजी कर रहे हो तो ढाई लाख एक साल का। अगर आप एक साल का कोर्स कर रहे हो तो एक लाख रुपए, जो मतलब डिप्लोमा यूजी पीजी, और आप सर्टिफिकेट कोर्स कर रहे हो तो पचास हजार रुपए। ये मैं अनुमान से बता रहा हूं, जिस हिसाब से मैंने सर्च किया, जिस हिसाब से मैंने पूरा रिसर्च किया, क्योंकि मैंने इंक्वायरी के लिए कॉल किया तो इंक्वायरी के लिए कॉल वापस आया नहीं है जहां पे इन्होंने मुझे पूरा बताएंगे, बट मैंने जहां जहां सर्च किया वहां पे ये फीस स्ट्रक्चर था। आप अगर मान लो ढाई लाख रुपए इतना थ्री मंथ थ्री ईयर के कोर्स के लिए यूजी पीजी, एक लाख डिप्लोमा के लिए और पचास हजार सर्टिफिकेट कोर्स के लिए। ठीक, अगर आपका बजट है तो आप जरूर कर सकते हो, मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप सबके लिए।
और ये जुलाई से स्टार्ट होता है बैच, और थ्री मंथ वाला तो आपको हर थ्री महीने में आपको स्टार्ट मिल जाएगा, वो आप बात कर लोगे। कॉन्टैक्ट नंबर मैं आगे शो करूंगा, वहां से आप बात कर लेना इनसे और उसके बाद ज्वाइन कर लेना। अगर आप अब बात करते हैं कि प्रोसेस, क्या प्रोसेस है, मतलब किस तरीके से हमको एप्लीकेशन। देखो जुलाई में एडमिशन होता है तो ऑलमोस्ट आपको एक से दो महीना पहले फॉर्म भरना पड़ेगा। फॉर्म इसका ऑनलाइन भी आता है, ऑफलाइन भी आता है, आप चाहे जैसे भर सकते हो, इनके ऑफिस में जाके ऑफलाइन फॉर्म ले सकते हो या ऑनलाइन फॉर्म ले सकते हो, ठीक। ऑनलाइन आपको इनके वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, वेबसाइट में आपको आगे शो कर रहा हूँ। ओके, तो ये करना पड़ेगा, सीधे आपको फॉर्म लेना पड़ेगा, फॉर्म फिल करना पड़ेगा, फॉर्म को सबमिट करना पड़ेगा। उनकी एक चार्ज अमाउंट रहेगी जो 200-300 रुपए एक रजिस्ट्रेशन चार्ज रहेगा, वो देना पड़ेगा। देन उसके बाद आपको सिर्फ एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। एंट्रेंस एग्जाम में कोई आपसे थिएटर फेटर का ऐसा कुछ नहीं पूछा जाएगा, आपको सिर्फ जैसे आप बीएससी करने जाते हो तो बीएससी के बारे में पूछा जाएगा, सिंपल, और कुछ खास नहीं पूछा जाएगा। और थोड़ा बहुत जो एक्टिंग वैक्टिंग का पूछ लेंगे पूछ लेंगे, और कुछ नहीं। जैसे क्योंकि आपको पहले बीएससी कराएंगे, उसके बाद जाके ही आपको एक्टिंग और थिएटर कराएंगे। तो सिंपल प्रोसेस है, पहले आपको बीएससी का क्लियर करना पड़ेगा, फिर एंट्रेंस एग्जाम क्लियर हो गया, फिर आपका रिजल्ट आ जाएगा, आप ऑलमोस्ट पास हो जाओगे और पास होने के बाद आपका एडमिशन हो जाएगा। एक चीज और इंपॉर्टेंट, अगर आप ट्वेल्थ के बाद जा रहे हो यूजी करने के लिए तो आपका कम से कम 45% होना चाहिए। अगर आप पीजी करने के लिए जा रहे हो तो आपका टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन मिलाकर 50% होने चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इनका क्राइटेरिया कि आपको 45 और 50% होने ही चाहिए। आप लोग ऐसा कोशिश करो कि 50% पार करके ही जाना, ठीक। तो ये इनका प्रोसेस है जिससे आपको यहाँ पे एडमिशन मिल सकता है। सिंपल प्रोसेस है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ फॉर्म लेना, फॉर्म फिल करना, एग्जाम देना, एग्जाम क्लियर करना, बस, और कुछ नहीं। और एग्जाम भी बहुत ज़्यादा टफ नहीं होगा यहाँ का, बहुत ही सिंपल होता है एग्जाम। ओके, तो आप लोग कर सकते हो क्लियर बहुत ही आराम से। चलिए अब मूव करते हैं कॉन्टैक्ट्स पे कि यहाँ पे हम कैसे कॉन्टैक्ट करें। मैं आपको इनकी सबसे पहले ईमेल आईडी दे रहा हूँ, मोबाइल नंबर दे रहा हूँ, वेबसाइट दे रहा हूँ और इंस्टाग्राम दे रहा हूँ, जहाँ पे आप इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो, जहाँ पे आप और इंक्वायरी कर सकते हो कि हमारा एडमिशन कैसे होगा, कब से एडमिशन स्टार्ट होगा। वैसे जुलाई से स्टार्ट हो जाता है और थ्री मंथ वाला करना चाहते हो तो कौन कौन से थ्री मंथ के बीच में होता है वो आपको इनके इंस्टाग्राम पे अपडेट मिलता रहेगा, वहां से भी आप जाके इनको ज्वाइन कर सकते हो कि पता चलता रहेगा कि कब स्टार्ट हो रहा है कब नहीं स्टार्ट हो रहा है। तो ये पूरी कहानी थी AAFT मतलब Asian Academy of Film and Television की, कहां से कैसे एडमिशन होता है, क्या होता है, क्या प्रोसेस है, क्या सब कुछ था। आई होप आप लोग को सब कुछ समझ में होगा। फीस स्ट्रक्चर में थोड़ा अगर डाउट होगा तो आप लास्ट में जो मैंने कॉन्टैक्ट नंबर दिया वहां से आप कॉल करके उनसे क्लियर कर सकते हो कि मुझे ये वाले करना है, मुझे एक्टिंग करना है, इसकी फीस कितनी है, तो आप लोग वहां से जाके डायरेक्ट क्लियर कर लेना। ओके दोस्तों, आई होप आप लोग को पूरी चीज समझ में आ गई। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट तो जरूर करते रहना। अगर आपको बॉलीवुड इंडस्ट्री से पूरी जानकारी चाहिए तो मेरे वेबसाइट पर जरूर जाके क्लिक करिए, www.thestruggler.in पर जरूर जाके विजिट करिए, आपको वहां पे बॉलीवुड की पूरी इंफॉर्मेशन मिलेगी। ओके दोस्तों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। जय हिंद, जय भारत।